अच्छी हूँ मैंने सुना कि आप रात की दवाई नहीं ले रही है बात ये है कि रात को दवाई लेते ही मेरा जी खब राता है दवाई के बिना भी नीन दाती है ठीक है जैसे आपकी मर्जी आप ऐसा कैसे कह सकते हैं ये कोई होटेल या रिजॉट है क्या जहां इनकी मर्जी चलेगी मेरे कहने का वो मतलब नहीं था वो छोड़िये आपको कम से कम ये तो देखना चाहिए कि मरीज अपना खाना खा रहा है या नहीं ये देखे इन्होंने खाना चुआ भी नहीं है मैं वही देखने माला था इस से बहतर खाना तो जेल में मिलता है आप कैसे एक्सपेक कर सकते हैं कि ऐसा खाना कोई मरीज खाएगा मैं निटिशनेस नहीं हूँ खाने के बारे में वही बताएंगे सही का आप तो एक डॉक्टर है ना तो फिर इनके मना करने पर भी आपने इन्हें दर्थ की दवाई क्यों नहीं दी हाँ मैं निकाज लिज में बत बोलिये मेसो हमने इनकी कुछ दवाईयां इसलिए हाट आई है क्योंकि उनके साइड इफेक्स थे इनकी हालत देखिये इनने दवाईयों की संग्स दरूरत है अरे क्या हुआ चिला क्यों रहे हो प्लीज थोड़ा धीरे बात करो यह हॉस्पिटल है सुनिये मेसो दवाई नहीं लेनी तो हॉस्पिटल में क्यों मैठी है आप बताएए जिद छोड़िये और जैसा दॉक्टर कहते है वैसा करिये जी मिस्टर कसानो I'm sorry doctor, उनकी तरफ से मैं माफी मांगती हूँ प्लीज बुरा मत मानिये आजकल वो बहुत टेंशन में है इसलिए शायद उसने तो डरा ही दिया पर एक बात बताऊ उसकी डांट में प्यार था Sir, आज डॉंगिल और टाइसन बैंक्स के प्रेजडेंट के साथ मेरी मीटिंग थी दोनों ही बाबेल में पैसा लगाने से मना कर रहे है शिंक्वंग बैंक के बाबेल में इन्वेस्टमन के बाद भी हाँ हंग्चा यंग ने रेपोर्टर्स के सामने कल जो बखवास की थी उसकी वज़े से उन्हें बाबेल पर कोई भरोसा नहीं रहा मैंने पहले भी का था ना हमें विन चांज और हंग्चा यंग को ठिकाने लगाने मैं आप के ही भले की दुबात कर रहा हूं ना भाई तो अपनी आवाज नीचे रखना मुझी आवास से मुझे डर लगता है मुझे माप किजेगा सर एक काम करते हैं आज रात में नाम डांगो आफिस में एक मीटिंग रखोंगा तो टाइम से आज आना हाँ, टेकिए